Daily Current News में चर्चा का विषय है, कौन है Vannuramma? कडपा स्थित लेखक बोम्मिसेट्टी रमेश द्वारा Vannuramma पर प्रकाशित पुस्तक चर्चा में रही। बोम्मिसेट्टी रमेश की ये पुस्तक बीते साल प्रकाशित हुई थी। इस पुस्तक में Vannuramma का जिक्र करते हुए बताया गया कि किस तरह वह मातली राजाओं और कडपा के नवाबों के लिए कंपाने वाला नाम रही। वह इस जिले में जानी जाने वाली एकमात्र महिला पोलेगर यानी स्थानीय सरदार थीं। रायलसीमा की अकेली महिला सरदार इतिहास के पन्नों में भुला दी गई है। Vannuramma के बारे में बात करें तो इनका जन्म पथिमदुगु रेकुल कुंटा अब मध्य प्रदेश के कडपा जिले में हुआ था। उनका नाम भगवान के उपहार के रूप में रखा गया। सत्रह में उनका विवाह वीरनेनी चिन्ना नरसिम्हा नायडू से हो गया। साथी पोलेगरों के हमले के परिणाम स्वरूप Vannuramma का परिवार थिपिरेड्डू पल्ले से पलायन कर चागलमरी किले में चला गया। 1780 में उनके पति का देहांत हो गया। 1781 में इन्होंने अपनी सेना के साथ युद्ध कर इस क्षेत्र को वापस ले लिया। उन्होंने 1781 और 1796 के बीच पांच दुर्गम पर शासन किया, जिसका प्रशासनिक मुख्यालय सकारल पाडू था। गोलकुंडा के नवाबों ने खादरवली खान के जरिए उन्हें काबू करने की व्यर्थ कोशिश की। बाद में उनके दत्तक पुत्र को गिरफ्तार कर लिया गया और कोर्थी की सजा सुनाई गई। कोर्थी में किसी व्यक्ति को एक नुकीले पेड़ के तने पर बैठाया जाता था और मरने के लिए छोड़ दिया जाता था। 16 अगस्त 1796 को Vannuramma की मृत्यु हो गई। जीर्ण शीर्ण किले और उनकी पसंदीदा देवी गोपी देवी का मंदिर उनके अस्तित्व का प्रमाण है।